हेलो एवरीवन, जय हिंद, नमस्कार, welcome you all to mission competition. आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को राधे राधे, जय श्री राम। सो दोस्तों देखिए, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन यानी कि IOCL के अंदर में बहुत बड़ी भर्ती आई है, बहुत बड़ी भर्ती है ये, ठीक है। I know आप सबको यहाँ सीट कम दिख रहा होगा, बट इसमें IOCL के अंदर में एक तो रिक्रूटमेंट कम निकलती है, बट निकलती है तो उसका नंबर जो है इतना ही रहता है, पहला। दूसरा देखिए, सैलरी इसकी अच्छी खासी रहेगी, आपको लगभग 1 लाख तक इसकी सैलरी जाएगी, वो आपको देखने मिल जाएगा। दूसरा, IOCL ऑलरेडी आप सब जान रहे हो, ये महारत्न कंपनी है, तो एक तरीके से इसमें जॉब होने के बाद मतलब क्या बताऊं मैं, अगर आपका जॉब हो जाता है तो आपका मतलब खानदान आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं ना, वो भी बहुत मस्ती से बैठ के खाएंगी अगर आपका इसमें जॉब हो जाता है। मतलब बहुत रॉयल जॉब है और बेहतरीन तरीके का जॉब है, बिल्कुल एडवेंचरस जॉब है। मतलब इस जॉब के लिए लोग सपना देखते हैं, ड्रीम करते हैं, और ये जॉब आप पा सकते हैं अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो। क्या एलिजिबल क्राइटेरिया होगा, क्या सिलेबस होगा, एज जो है लिमिट क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, फ़ी कितना लगेगा, सब कुछ ए टू जेड जानकारी बताऊंगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, देखिए इसमें जो है ना, आपको वही मैथ और जीके जीएस रीजनिंग वगैरह ये सब पढ़ना है जो बेसिक आप लोग अदर कंपटीशन के लिए पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो ऐसा कुछ नहीं, इसमें बहुत रॉकेट आपको कुछ पढ़ना है, इसमें सिलेबस वगैरह सब कुछ सब कुछ आपके साथ डिस्कस करेंगे हम। वीडियो को एक बार ही अपने दोस्त यार में सब में शेयर कर लीजिए। चैनल पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करते जाइए, क्योंकि ऐसे ऐसे भर्ती और ऐसे ऐसे रिक्रूटमेंट के सारे नोटिफिकेशन आपको इस चैनल पर टाइम टू टाइम मिलते रहते हैं, खास करके बिहार से संबंधित, ठीक है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों देखिए, हम लोग आ गए अपने ऑफिशियल इस नोटिस के ऊपर में, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, और यहाँ पे देखिए एडवर्टीजमेंट नंबर रिफाइनरी डिवीज़न के लिए आया हुआ है ये, गुवाहाटी, बरौनी, उसके बाद Haldia, Gujarat, Mathura, Panipat refinery and petrochemical complex, Digboi, Bongaigaon, Paradip, ठीक है, इन सब के लिए जो है आपको यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकला हुआ है। ध्यान रखिएगा, recruitment for non executive personnels के लिए है। अच्छा, एक बात का ध्यान रखिएगा, ये जो वैकेंसी और ये जो रिक्रूटमेंट है, ये बिल्कुल ऐसा मत सोचिए कॉन्ट्रैक्चुअल बेस है, ये परमानेंट है ये, ठीक है, परमानेंट ये जॉब है, परमानेंट वैकेंसी है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आपको हम यहाँ पे सारा डिटेल में समझाते चलते हैं। देखिएगा यहाँ पे, यहाँ पे पोस्ट कोड है, पोस्ट नेम है, और ये उस पोस्ट नेम के तहत किस किस रिफाइनरी में कितना कितना पद खाली है यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट यहाँ पे 4 लेवल का है प्रोडक्शन में, गुवाहाटी, बरौनी, गुजरात, हल्दिया, मथुरा यहाँ पे है, ठीक है। और Total Post आप यहाँ पे सीट कितने कितना है देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पोस्ट कोड है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट, नेक्स्ट है देखिए जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट फोर्थ में पीआरसी पानीपत में है और पारादीप में खाली है। जूनियर इंजीनियर बरौनी में चार पोस्ट यहाँ पे खाली है, ठीक है। उसके बाद गुजरात, हल्दिया, डिगबोई और बंगाईगौन। अच्छा, ये जितना भी आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, यहाँ पे आप एक तो कोड लिखते जाइएगा, कोड नोट करते जाइएगा, यहाँ पे पोस्ट का नाम देख लीजिएगा। अभी सारा क्या-क्या इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी कि आप, आपके पास डिग्री कौन सी होनी चाहिए, अभी सब कुछ हम बताएंगे। तो चलिए सीधा आगे हम लोग चलते हैं। जो डिग्री आपको चाहिए, क्या-क्या चाहिए, हम लोग उस वाले पोर्शन पे चलते हैं और आपको फिर यहाँ से सारा जो है मैटर क्लियर होता जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पे आते हैं हम लोग। चलिए देखिए जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट फोर में यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड है यहाँ पे दो सौ एक। पोस्ट कोड याद रखना है क्योंकि फॉर्म भरते समय में यहीं डालना है आपको। इसमें देखिए तीन साल का आपका डिप्लोमा होना चाहिए in chemical engineering, petrochemical engineering और टेक्नोलॉजी के अंतर्गत, ठीक है। और यहाँ पे इंडस्ट्रियल केमिकल में या तो फिर इंडस्ट्रियल केमिकल, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री आप किए होने चाहिए किसी भी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से भारत में, जिसमें कि पचास परसेंट मार्क्स आप उसमें ऑब्टेन करते हों, ठीक है। जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर में पीएनयू में, इसमें देखिए refinery unit where boiler authority of state has prescribed boiler company certificate, तो यहाँ पे ये आपके पास होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। या तो फिर आपके पास national apprentice certificate in boiler attendant under the apprentice act nineteen sixty one ये होना चाहिए, ठीक है। तो ये बहुत ही मिनिमम लोगों के पास होगा, तो इसको जिनके पास भी है ये ज़रूर भरिएगा। नेक्स्ट देखिएगा जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट फोर में यहाँ पे है, तो तीन साल का आपका डिप्लोमा वाला जो रेगुलर कोर्स होता है वो आप किए होने चाहिए, ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखिएगा। किसी भी भारत के रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, या डिप्लोमा आपका होना चाहिए इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, ठीक है, किसी भी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। इंपॉर्टेंट है पचास परसेंट मार्क्स आप अगर जनरल कैटेगरी से हैं, ओबीसी से हैं तो उतना होना चाहिए, और फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स अगर आप एस सी एस टी से हैं तो आप लाइएगा, आपको नौकरी मिल जाएगा, ठीक है। Same junior engineering, engineering assistant four electrical, junior technical assistant four, यहाँ पे पोस्ट कोड दो सौ चार है, इसमें भी तीन साल का डिप्लोमा डिग्री आपसे बोला जा रहा है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंतर्गत, या डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत आप हों तो आप हो सकते हैं। और ध्यान रखिएगा फिफ्टी परसेंट मार्क्स आप लाने चाहिए अगर आप जनरल ओबीसी से यहाँ पे ताल्लुक़ रखते हैं तो, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखिए आईटीआई वालों के लिए जो है, अगर आप लोग अभी वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ से स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, ठीक है। तो दो सौ पाँच ये कोड याद रखिएगा, junior engineering assistant four mechanical junior technical, इसमें तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में किसी भी रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, पचास परसेंट मार्क आपके पास होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। या तो फिर देखिएगा आपके पास जो है मैट्रिक और मैट्रिक के साथ साथ आईटीआई इन फीटर ट्रेड के अंतर्गत में आपके पास दो साल का ये रेगुलर क्लास का डिग्री होना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अच्छा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे कोई भी ज़रूरी नहीं है आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस की ज़रूरत है, यहाँ पे फ्रेशर आराम से भर सकते हैं, चिंता नहीं कीजिएगा। जूनियर इंजीनियरिंग यहाँ पे देखिएगा, तीन साल डिप्लोमा इन, यहाँ पे इंस्ट्रूमेंटल होना चाहिए, क्लियर। और साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे किसी भी रिकग्नाइज यूनिवर्सिटी से पचास परसेंट मार्क्स आपका होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए ये सब हो गया। अब हम आगे चलते हैं, इसमें बाकी की जो आपको डिटेल देनी है मैं दे देता हूँ। बाकी का जो है ये नोटिफिकेशन हम अपने Telegram Channel पर डाल देंगे, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं। सबसे पहले रिजर्वेशन वगैरह जो है देखिए, S C S T non creamy layer वगैरह है तो आप लोग सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, वो आपको वहाँ पे देना पड़ेगा, ठीक है। और कंसेशन जो है फ़ी में इन्हीं लोगों को मिलेगा। अब देखिए मैक्सिमम और मिनिमम एज की बात कर लेते हैं, क्या है मिनिमम और मैक्सिमम एज लिमिट। तो मिनिमम 18 साल आपका उम्र होना चाहिए, मैक्सिमम 26 साल होना चाहिए अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से हैं तो। और जो कट ऑफ एज डेट जो बोला गया है वो इकतीस सात दो हज़ार चौबीस बोला गया है, ठीक है। Certificate issued by board of secondary education passing matriculation, उसी से आपका एज एक्सेप्ट किया जाएगा, ठीक है। और एज रिलैक्सेशन का भी नॉर्म्स यहाँ दिया गया है, relaxation in age up to five years S C S T के लिए, तीन साल के लिए ओ बी सी अगर नॉन क्रीमी लेयर है तो उन्हीं को कंसिडर किया जाएगा। The minimum qualifying marks in eligibility qualification whenever prescribed will be relaxed by five percent candidate belonging S C S T, इन सब के लिए, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे जो है आपसे क्या बोला जा रहा है, कैंडिडेट पोजेसेस वर्क एक्सपीरियंस, तो वर्क एक्सपीरियंस आपके पास है तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है। यहाँ पे पोस्ट कोड यहाँ पे देख लीजिए, इससे संबंधित अगर आप हैं तो यहाँ पे आपको फ़ायदा मिलेगा। अब सिलेक्शन मेथड कैसे रहेगा ये देख लीजिए, बेहद इंपॉर्टेंट है। बेसिकली इसको आप एक तरीके से समझिए, सिलेबस बोल लीजिए, ठीक है, या एग्जाम पैटर्न बोल लीजिए। सबसे पहले समझिएगा ये सीबीटी होने वाला है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, राइट। अब देखिए क्या बोल रहा है, selection methodology will be comprise computer based test, ठीक है, टोटली कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ये होगा। इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें देखिए 120 सवाल रहेगा, 120 मिनट आपको दिया, 120 सवाल रहेगा, 120 मार्क्स का होगा, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स आपका लेगा, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है, क्लियर। अब सीबीटी जो पहला स्टेज होगा, माफ़ करिएगा हमको, एक आ, 120 मिनट यानी दो घंटे का पेपर होगा, 100 सवाल रहेंगे और हर एक सवाल एक नंबर का रहेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ बोला जा रहा है, यहाँ पे देखिएगा may be conducted in two और three sessions in a single day. यहाँ बोला जा रहा है दो से तीन शिफ्ट में परीक्षाएं हो सकती हैं, डिपेंड करता है कितना फॉर्म गिर रहा है। In case the CBT is conducted in more than one session, ठीक है, एक से ज़्यादा अगर सेशन में होता है तो सेम पोस्ट के लिए, तो फिर नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे अप्लाई होगा, ध्यान रखिएगा इस बात का। अब देखिएगा, आप जिस ट्रेड से बिलोंग करते हैं उस ट्रेड से जो है पचहत्तर नंबर आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, यानी जिस भी ट्रेड से आप बिलोंग करते हैं। फिर उसका न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह मार्क्स का रहेगा, जनरल अवेयरनेस दस मार्क्स का रहेगा, क्लियर। तो यहाँ पे कुल मिला के आपके सौ क्वेश्चंस हो जाते हैं, राइट, इस बात का ध्यान रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पे आपने सिलेबस देख लिया। अब यहाँ बात कर लेते हैं हम लोग फ़ी वगैरह कितना रहने वाला है। सो देखिएगा यहाँ पे फ़ी की अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है ना, तो देखिए general, E W S, O B C, O B C वालों के लिए एन सी एल कैंडिडेट के लिए जो है रिक्वायर रहेगा एन सी एल का डिग्री, ठीक है, उनको केवल तीन सौ रुपया देना है, ठीक है ना, केवल तीन सौ रुपया पे करना है और ये नॉन रिफंडेबल होगा, ध्यान रखिए इस बात का। एस सी एस टी के लिए कोई यहाँ पे फ़ी का मेंशन नहीं है, तो एस सी एस टी के लिए यहाँ पे फ़ी नहीं रहेगा। अब बात करते देखिए फॉर्म कब से फिल होगा, तो फॉर्म फिलिंग डेट की अगर हम बात कर लें, देखिएगा तो date of opening of online application ये बाईस तारीख से आपका फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुका है। Last date of submission of online application and payment application on fees इक्कीस आठ, यानी कि इक्कीस अगस्त तक जो है ये फॉर्म फिल किया जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। Tentative schedule for issuance of e admit cards दस नौ, यानी कि दस अक्टूबर तक जो है, माफ़ करिएगा सितंबर तक, दस सितंबर तक जो है यहाँ पे आपका एडमिट कार्ड इशू करने का बात किया गया है। और tentative month of computer based test, ये सितंबर में ही आपका टेस्ट भी यानी एग्जामिनेशन भी ले लिया जाएगा। Likely schedule for publication of computer based test result, ये आपको थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर तक जो है रिजल्ट भी दे दिया जाएगा। तो यहाँ पे पूरा का पूरा जो है आपके साथ शेड्यूल जो है यहाँ पे शेयर कर दिया गया है। तो I hope इस वीडियो के माध्यम से जितने भी जो छात्र हैं डिप्लोमा IT वाले जो इसके लिए एलिजिबल हैं, डेफिनेटली फॉर्म भरिए और इसमें जॉब लीजिए, because ये पीएसयू, पीएसयू सेक्टर का जॉब है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है, ठीक है, इंडियन ऑयल, तो डेफिनेटली इसके लिए जाइए और ये बहुत ही बेहतरीन और रॉयल जॉब है। धन्यवाद।